ये एक ऐसा स्ट्रीट फूड है ना जिसे खाना हर किसी को पसंद है, चाहे वो बच्चे हो बड़े हो, जिसे खाने के लिए कभी कोई मना करता ही नहीं है। और अगर इसे घर में बनाना हो और इतना क्रिस्पी और मज़ेदार बनाना हो तो क्या करें। तो चलिए मेरे साथ मैं आपको बताती हूँ कि एकदम करारी टिक्की बनाने के लिए आप इसमें क्या ऐड करें।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी recipe को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की recipe कैसे बनाते हैं।
तो मैंने लिए हैं आठ से दस बॉइल्ड आलू, जिसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है और ये है हमारा सीक्रेट। तो ये सीक्रेट है मेरे लेफ़्ट ओवर राइस। तो अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर राइस नहीं है, बचे हुए चावल नहीं है, तो आप कोई बात नहीं, आप इसमें पोहा भिगो कर रख दीजिए और पोहा भिगो कर ऐड कर लीजिए। अगर आप राइस ऐड करेंगे ना तो तो मतलब क्रिस्पी जो है ज़बरदस्त करारी बनने वाली है। तो एक बार ये सीक्रेट ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैंने जो है राइस इसमें मिला लिया है। राइस की क्वांटिटी कम या ज़्यादा आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट अगर अगर राइस कम है तो आप, मैं सजेस्ट करूँगी उसमें पोहा ऐड कर लीजिए, ताकि ये ना आलू से ज़्यादा ये जो राइस और पोहा है वो मिलाने से क्रिस्पी हो जाती है टिक्कियाँ। तो मैंने अच्छे से मिलाकर और इसमें नमक ऐड कर कर एक अच्छा सा डो तैयार कर लिया है। और मैंने देखिए इस बहुत अच्छा से हाथों से मैश कर लिया ताकि ये गोल टिक्कियाँ बन रही हैं स्मूथ तरीके से। तो आपको इस तरीके से बना लेना है डो और इस तरीके से हाथों में लोई लेकर इसे गोल गोल टिक्कियाँ का शेप दे लेना है ताकि ये बहुत अच्छी बन सके एकदम करारी। तो ये देखिए मैं इस तरीके से सारी टिक्की तैयार कर लूँगी। और अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो दूसरा सीक्रेट है हमारा करारी टिक्की का कि आप टिक्की जब भी बनाएं ना तो इसे इस तरीके से पैन में बनाएं, हल्का सा शैलो फ्राई करते हुए बनाएं। इससे क्या होता है टिक्की जो है बहुत ज़्यादा करारी बनती है। ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। तो ये देखिए, और गैस की फ्लेम को हमें रखना है मीडियम से हाई। हाई तो आप कम ही रखिए, मीडियम रखिए। अगर आप लो रखेंगे तो टिक्की फटने के चांस हो जाते हैं। हाई रखेंगे तो क्रिस्पी ऊपर से तो हो जाएगी बट अंदर से नहीं होगी। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप मीडियम फ्लेम पर इसे इस तरीके से अच्छे से सेकिए। एक तरफ से जब ये सिक जाए तो आप इसे पलट कर दूसरी तरीके से दूसरी तरफ से सेक लीजिए। और ये देखिए मैं थोड़ा सा स्पेस बना के इसमें एक टिक्की और ऐड कर लिया है। और अब मैं इसे उलट पलट कर मीडियम फ्लेम पर बहुत अच्छे से सेकूँगी। तो इस टिक्की को सेकने के लिए मुझे कम से कम पाँच से सात मिनट लगे हैं। और आप जितना धीरे से सेकेंगे ना पेशेंसली, उतनी ही टिक्की जो है बहुत करारी बनती है। तो इसे मैं अच्छे से दोनों तरफ से एकदम कलर आने तक सेक लूँगी।
तो देखिए मैं इसे पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक रही हूँ और मैंने इसे बराबर तरीके से टाइम टाइम पर पलटा है हर दो दो मिनट में और टिक्कियों को दोनों तरफ से हमें सेकना है पलट कर। और आप देखिए कितना प्यारा कलर आया टिक्की में और यकीन मानिए ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। तो चावल नहीं है तो आप पोहा ऐड कर लीजिए। ये है सीक्रेट तरीका टिक्की करारी बनाने का। तो अब मैं बनाने जा रही हूँ एकदम मज़ेदार सी स्ट्रीट वाली चाट, Aloo Tikki Chaat. तो जिसकी सारी रेसिपीज़ चटनी की मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बनाते हैं इसकी एक बहुत मज़ेदार सी चटपटी सी स्ट्रीट वाली चाट। तो देखिए मैंने टिक्कियों को प्लेट में निकाल लिया और इसे हाथों से दबाकर मैंने फोड़ लिया इस तरीके से। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे मटर। तो मैंने मटर बॉईल करके रखा था। अगर ये आप मटर नहीं है आपके पास तो आप स्किप कर सकते हैं, इसके ऊपर डायरेक्ट आप दही डाल सकते हैं। तो मटर को अच्छे से फैलाने के बाद मैं इसके ऊपर डालूँगी दही। तो दही को मैंने अच्छे से विस्क करके नमक और इसमें चीनी मिलाकर रखा हुआ था ताकि थोड़ा सा मीठा दही हो, क्योंकि जो हम बाज़ार में चाट खाते हैं ना उसमें वो लोग थोड़ा मीठा दही डालते हैं। तो ये भी टिप आप याद रखिएगा। तो मीठा दही मैंने इसके ऊपर डाला और फिर ये हमने डाली है इसके ऊपर ग्रीन चटनी। तो ग्रीन चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है। इसके बाद मैंने इसके ऊपर डाला है मीठा चटनी। तो ये खट्टी मीठी चटनी है अमचूर की और इसकी रेसिपी भी मैं चैनल पे अपलोड कर दूँगी। फिर इसके ऊपर मैंने डाला है चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर। तो ये बहुत अच्छा लगता है, आप ज़रूर डालिए। फिर मैंने इसके ऊपर डाला है प्याज बारीक कटा हुआ और बारीक सेव। तो इस तरीके से मैंने देखिए टिक्की को एकदम तैयार कर लिया है और ऊपर से सबसे लास्ट में मैं डाल रही हूँ इसमें पापड़ी। तो अगर ये है तो ठीक है, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। और पापड़ी डालने के बाद इसको और अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैं ऊपर से डाल रही हूँ इसमें चटनी थोड़ी बहुत, ताकि ऊपर से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आए और देखने में ये बहुत सुंदर दिखे। तो देखिए हमारी बहुत मज़ेदार सी Aloo Tikki Chaat बनकर तैयार है और श्योर आपके मुंह में भी पानी आ रहा है। तो फटाफट से कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।